सिवनी जिले की उगली थाना शित्र के ग्राम पांडिया छपारा में बीते रोज इसाई मिशनलियों द्वारा एक गरीब परिवार को तरह तरह के भई दिखाती हुए प्रलोभन देकर जवरन धर्म परिवर्तन करने का दबाव डाला किया जिसके बाद उक्ति परिवार ने उगली थाने में शिकायत कर दी वहीं सामाजिक संगिठन धर्म रक्षा सेना के हस्तशेप के बाद पुलिस ने जवरन धर्म परिवर्तन करने का प्यास करने के आरोप में चार इसाय धर्म प्रिचारकों के कलाब आईपीसी की धारा 295 ए 34 एवं मदब्रदेश धार्मिक्ष से पीडिक हो तो मेरे घरे आए मैंने मेरे से पूछे कि क्या हुआ है तो मैंने बताई कि ऐसी इस्तीती हुई है मेरी जप्ची को याने मतलब बहुत इलाज करवाई ठीक नहीं हुए तो इन लोगों ने बोले कि आप इसाई भर्मने जाओगे तो तुम्हारी बच्ची ठी भुकमान होगे तो बिल्कुल नहीं मनाना है किसने करना है इस प्राकार से उनने बोले कि तुम इस धर्म में जाओगे तुहारी बच्ची ठीक हो जाएगी ये प्रवलोगन दिये मिरको और फिर मेरे धर्मी आये और मेरे को धर्व परिवर्तन करने करने कि भी बोले तो मु पूर में भी प्रसासन को सांकेतिक रूप से आगलाह कर दिये थे आज लगबग एक बजे पांडिया च्छापारा में फूर्वंता वाई के यहां कुछ एसाई लोग पहुचे और उनकी बेटी का इलाज करने के बहाने धर्मांत्रान की बात कह रहे थे जैसे कि हमारे कारक करताओं ने मुझे फून में सूचना दिये कि पूर्वंता वाई कि यहां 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 लोग धर्मांत्रान करने का और कुछ प्रयास कर रहे हैं तब हम तचकाल वहां पहुचे और ठाना प्रभारी को इसकी सूचना दी और लिखित आबेरन लेके हमने कारवाही की मांग कि हैं ऐसे लोगों पर हम सासन और सासन से मांग करते हैं कि कठोर से कठोर कारवाई होना चाहिए पाड़िया शपारे की महिला प्राथिया द्वारत धर्मांत्रंट के ब्रोध में एक सिकायत की गई है जिसकी जाच की जा रही है जाच उपरांत आपको अग्रिम कारवाई के स पाड़िया यार्ण